नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. वैदिक ज्योतिष में शनिदेव को श्याम वर्ण माना गया है, जो कौवे की सवारी करते हैं और हाथ में धनुष लिए हुए हैं। शनि महाराज दायित्वों, समस्याओं, अनुशासन, अखंडता, तपस्या और विनम्रता से संबंध रखते हैं। ज्योतिष में शनिदेव न्याय के देव हैं, कर्म फलदाता हैं और साथ ही शनिदेव Kumbh और मकर राशि के स्वामी भी हैं। 30 जनवरी को रात बारह बजकर दो मिनट पर Kumbh राशि में अस्त हो जाएंगे शनिदेव। तो शनिदेव के अस्त होने से आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम विस्तार से जानेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो शनिदेव हर राशि में दो वर्ष छः महीने रहते हैं, लेकिन देखिए एक बात है कि शनिदेव अगर किसी पर मेहरबान हो जाए तो व्यक्ति को रंक से राजा बना देते हैं, लेकिन अगर दंडाधिकारी हैं, दंड देने पे आ जाएं तो फिर आसमान की ऊंचाइयों से सीधे नीचे भी ला पटकते हैं। तो इंसान को सपनों की दुनिया से बाहर लेकर आने वाले, वास्तविकता का दर्शन कराने वाले शनिदेव का प्रभाव आप स्वीकार करें या ना करें, लेकिन मुश्किल दौर होता है जब किसी पर साढ़े साती ढैया चलती है। 30 जनवरी को आधी रात में जब शनिदेव मूल त्रिकोण राशि Kumbh राशि में अस्त होंगे। Kumbh राशि वायु तत्व की राशि है, पुरुष स्वभाव की राशि है और Kumbh राशि जो शनिदेव की स्वामित्व वाली दूसरी राशि यानी शनिदेव का दूसरा घर है, साथ ही मूल त्रिकोण राशि भी है। तो शनिदेव यहाँ पर आरामदायक मोड में होते हैं, एकदम से आरामदायक स्थिति में, यानी एक सुकून से। तो ऐसे में व्यक्ति को उसके कर्म के अनुसार अच्छे और बुरे फल भी प्रदान करते हैं। तो Kumbh राशि में जब वो अस्त हो जाएंगे तब क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि किसी भी ग्रह का अस्त होना क्या होता है, पहले दो शब्दों में हम ये जानते हैं। किसी ग्रह का अस्त होना एक ऐसी स्थिति है जब कोई ग्रह सूर्य के बहुत करीब आ जाता है। और अगर शनि की बात करें तो शनिदेव जब दोनों तरफ से सूर्य के 15 अंश पर होते हैं तब वो अस्त हो जाते हैं। सूर्य के बहुत नज़दीक होने से ग्रह अपनी शक्ति खो देता है और इसे ही अस्त होना कहते हैं। तो शनिदेव अपनी अस्त स्थिति के कारण अपनी समस्त शक्तियां खो बैठेंगे और इसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति को कार्यों में सकारात्मक परिणाम प्राप्त करने के लिए समस्याओं का थोड़ा बहुत सामना भी करना पड़ेगा। और शनिदेव के अस्त होने के कारण जो बुजुर्ग हैं, गरीब हैं, ज़रूरतमंद लोग हैं, इनको अपना खास ख्याल रखना चाहिए। लोग सुस्त नजर आएंगे। तो शनिदेव का अनुकूल प्रभाव अगर कुंडली में हो तो व्यक्ति को कभी कोई परेशानी होती ही नहीं। और शनिदेव जब देने पर आते हैं तो खूब देते हैं।
लेकिन कमजोर स्थिति में शनिदेव अगर खुद हैं तब आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो शुरुआत करते हैं तुला राशि से। तुला राशि वालों, शनिदेव योग कारक ग्रह हैं और चौथे और पांचवें भाव के स्वामी हैं आपके। वैसे तुला राशि शनिदेव की सबसे प्रिय राशि भी है और शनिदेव आपके पांचवें भाव में अस्त होने जा रहे हैं। पांचवा भाव है शिक्षा का, प्रेम का, संतान का भाव, साथ ही यह पूर्व जन्म के पुण्य का भाव भी है। जो लोग शेयर मार्केट से संबंध रखते हैं उनके लिए थोड़ा सा ये वक्त मुश्किल भरा हो सकता है। हालांकि इस पीरियड में खासकर जो गर्भवती महिलाएं हैं अपने स्वास्थ्य का खास ख्याल रखेंगी और इस समय सामाजिक मेल जोल बढ़ाने से भी आपको थोड़ा बचना होगा, क्योंकि आपका इस इन सभी चीज़ों का सीधा असर आपके संतान पर पड़ेगा। कहने का तात्पर्य, घर पर रहें, सावधान रहें, सतर्क रहें और अपना खूब ख्याल रखिएगा इस पीरियड में। शनिदेव आपके पांचवें भाव के स्वामी के रूप में आपके पांचवें भाव में ही अस्त हो रहे हैं, इसलिए प्रेम, शिक्षा, संतान का भाव होने के कारण इन सभी चीज़ों पर ध्यान रखना होगा। अगर हम प्रेम संबंधों की बात करें तो थोड़ी सी परेशानी यहाँ पर दिख रही है और बच्चों के साथ भी आपके रिश्तों में उतार चढ़ाव आ सकता है। जो विद्यार्थी हैं पढ़ाई लिखाई के मामलों में थोड़ी कठिनाई महसूस करेंगे और दोस्ती सामाजिक संबंधों में भी छोटी मोटी मुश्किलें आ सकती है आपके लिए। ऐसे में आप जैसे कि पढ़ाई लिखाई पर फोकस तो बनाए ही रखना है और आपको रोज़ गायत्री मंत्र पढ़ना है ताकि सही समय पर सही डिसीजन ले पाएँ। अगर लोन वगैरह लिया है, सही समय पर किस्त जमा करें और इस पीरियड में किसी को धन उधार ना दें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। संभव हो तो ओम शं शनैश्चराय नमः का जप शाम के समय पांच बार कर लीजिएगा। अब जानते हैं वृश्चिक राशि वालों के ऊपर क्या रहेगा प्रभाव। तो वृश्चिक राशि वालों, शनिदेव आपके चौथे और तीसरे भाव के स्वामी हैं जो आपके चौथे भाव में अस्त होने जा रहे हैं और इस भाव को माता का भाव, घरेलू जीवन, घर, वाहन, संपत्ति का भाव माना जाता है। अगर आप नया घर लेना चाहते हैं, वाहन लेना चाहते हैं, संपत्ति खरीदने की योजना बना रहे हैं तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए छः मास तक, क्योंकि ये समय इन चीज़ों के लिए बिल्कुल भी अनुकूल नहीं है। अब शनिदेव कुंभ राशि में अस्त हैं तो बड़ा इन्वेस्टमेंट इस पीरियड में कहीं भी ना करें और छोटे मोटे जीवन में चूंकि तनाव है तो घर परिवार का माहौल थोड़ा यहाँ बिगड़ता दिखेगा। तो पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ, निजी और पेशेवर जीवन को संतुलन बनाकर अगर चलें तो ज़्यादा अच्छा है। खासकर आप अपने माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, आपके लिए अति उत्तम होगा।
तो वृश्चिक वालों के लिए आपके ऊपर शनि की ढैया भी चल रही है और शनिदेव चौथे भाव में ही अस्त होकर ढैया के माध्यम से माँ के स्वास्थ्य में थोड़ा सा उतार चढ़ाव का कारण बन सकते हैं। तो ऐसे में माँ के स्वास्थ्य का खास ख्याल रखना है। और इस पीरियड में अगर आप रियल इस्टेट से जुड़े व्यवसायी हैं तो इसमें कई चुनौतियाँ आ सकती है। तो खासकर जो लोग ज़मीन से जुड़े कोई कार्य करते हैं, खुद का व्यवसाय कर रहे हैं, उनको भी ध्यान रखना है। थोड़ी बहुत आर्थिक समस्याएँ यहाँ दिख रही है। तो परिवार के लोगों के साथ भी वाद विवाद हो सकता है, क्योंकि रिश्तों को प्रभावित कर रहा है शनिदेव का अस्त होना। तो भाई बहनों के साथ खासकर रिश्तों को बेहतर बनाए रखें। अगर आपका खुद का भी बिजनेस है तो भी ध्यान रखना है। आप हनुमान चालीसा रोज पढ़ें, आपके लिए अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। हनुमान चालीसा पढ़ना, बहुत राहत मिलेगी। अब जानते हैं धनु राशि वालों पर क्या रहेगा प्रभाव उनके अस्त होने का। धनु राशि वालों, शनिदेव महाराज आपके दूसरे और तीसरे भाव के स्वामी हैं और तीसरे भाव में अस्त होने जा रहे हैं। ये भाव भाई बहन का, आपकी रुचि का, छोटी यात्रा का और बातचीत का भाव माना जाता है। अब देखिए, शनिदेव कुंभ राशि में अस्त होंगे तो आप किसी से अच्छे से बातचीत करने में इस समय सक्षम नहीं हो पाएंगे। खुद को सामाजिक कारण से बंधा हुआ महसूस करेंगे। अगर आप संचार के क्षेत्र में काम करते हैं, जैसे आप लोगों से जुड़ने वाला काम, आप टीचर हैं, काउंसलर हैं, तो भी यहाँ पर यानी कि वाणी पर इसका प्रभाव है। तो थोड़ा सा खासकर भाई बहनों के साथ रिश्तों का ध्यान रखें, कहीं भी विवाद वगैरह बिल्कुल भी ना करें, भूल कर भी ना करें। तीसरे भाव में अस्त होंगे तो क्या होगा, काम से संबंधित यात्राओं के समय छोटी मोटी मुश्किलें आ सकती है। हो सकता है जिस कारण से यात्रा पर जा रहे हैं वह सफल ना हो पाए। वैसे मानसिक शांति के लिए कोई आध्यात्मिक यात्रा वगैरह अगर आप करना चाहते हैं तो भी आपको उतना शांति नहीं मिलेगा। तो ऐसे में आप गायत्री मंत्र पढ़ें ताकि सही समय पर सही डिसीजन ले पाएँ और शनिदेव की कृपा भी बरसे। आप चाहें तो जो मजदूर भाई लोग होते हैं, जो लोग श्रमी होते हैं, उनको आप खाने पीने की वस्तु दान कर सकते हैं। और भाई बहनों के साथ रिश्तों में भी थोड़ा उतार चढ़ाव है तो सामंजस्य बिठाने का प्रयास करें। जो विद्यार्थी हैं, उच्च शिक्षा की पढ़ाई के लिए आवेदन दे रहे हैं, आप परिणाम की प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो थोड़ा सा धैर्य बनाए रखिएगा। और क्योंकि 6 मार्च तक का वक्त थोड़ा सा आपको उतार चढ़ाव दे रहा है, तो आपको सोच समझकर फैसला लेना है, आगे बढ़ना है। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। अगर पसंद आए तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।